नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बड़ा ही अच्छा व्यू पॉइंट आज के एडिटोरियल में छपा है। ये कुछ बहुत ऐसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो कि मैं चाहता हूं कि आप स्किप ना करो। तो जब भी कोई बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है उसको मैं आपके सामने डेफिनेटली लेके आता हूँ। रैटलिंग फॉरेन इन्वेस्टर्स, आपको पता है कि आज के द हिंदू में मैंने तीन आर्टिकल्स डिस्कस किए हैं। एक आर्टिकल अलग से मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया कि सी ए पी एफ के काम में आर्मी कैसे इंटरफेयर ना करे। एक यहाँ पे रैटलिंग फॉरेन इन्वेस्टर्स से रिलेटेड एक न्यूज़ आइटम है। इंडिया को हमारे मोदी जी और हमारी बीजेपी सरकार एक प्रोमिनेंट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बनाना चाहते हैं, जहाँ पे बहुत सारी इंटरनेशनल कंपनीज आएँ और आके अपना पैसा इन्वेस्ट करें और यहाँ पे बिजनेसेस को क्रिएट करें। लेकिन एट द सेम पॉइंट हमारे जो टैक्सेशन लॉज हैं वो काफ़ी ज़्यादा अनफेयर ऐसा नज़र आ रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी को। हालांकि मैं बताऊं कि हमारे टैक्स लॉज काफ़ी क्लियर हैं, बिल्कुल भी अनफेयर नहीं है, लेकिन कुछ केसेस में, जैसे Vodafone के केसेस में, जैसे Cairn Energy के केसेस में, जैसे कि देवादास मल्टीमीडिया, देवास मल्टीमीडिया के केसेस में, इन तीन चार केसेस में क्या हुआ है कि एकदम से चीज़ें चेंज हो गई। Vodafone और केन इंडिया के केसेस में रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन आ गया, देवास मल्टीमीडिया वाली जो डील थी वो बीच में टूट गई। अभी उसके चलते कुछ फाइनेंशियल डिस्प्यूट्स उठ गए हैं और ये फाइनेंशियल डिस्प्यूट्स इंडिया के बाहर जो इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल्स हैं वहां से आ रहे हैं और उसके चलते इंडिया की अथॉरिटी वायलेट सी होती नजर आ रही है। तो ये पूरा का पूरा मैटर क्या है और कैसे ये हमारी इंटरनेशनल स्टैंडिंग को आप कह सकते हो कि डिस्टर्ब करता है, एक गलत लाइट में दिखाता है, खासकर तब जब हम फॉरेन इन्वेस्टर्स को अपने यहाँ पे बिजनेस चलाने के लिए बुला रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि ये अलग-अलग केसेस में आपको बताने वाला नहीं हूं। अगर Vodafone इशू के बारे में आपको जानना है तो 30 सितंबर 2020 वाले डेली द हिंदू एडिटोरियल में चले जाइए। Vodafone मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ सर्च मार दीजिए, आपको ये पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पे Vodafone टैक्स डिस्प्यूट क्या है ये आपको पता चल जाएगा। उसके साथ साथ ये जो Cairn Energy वाला इशू क्या है, वो जो वेदांता की सब्सिडरी थी, तो इसके लिए आपको रेट्रो टैक्सेस वाले इस पर्टिकुलर टॉपिक पे जाना पड़ेगा। रेट्रो टैक्सेस मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, 25 दिसंबर 2020 वाली आपको हिंदू एडिटोरियल डिस्कशन मिल जाएगा, आप इसको जाके देख लीजिए। तो Cairn Energy वाला डिस्प्यूट क्या है ये भी आपको मालूम पड़ जाएगा। तो डिस्प्यूट्स आपको पता होना चाहिए। देवस मल्टीमीडिया वाले केस में क्या हुआ ये मैंने पहले बताया, हल्का फुल्का आज भी बता दूंगा। तो अब देखिए, हम लोग अपने देश में बहुत सारी एफडीआई लाने की कोशिश कर रहे हैं और 2020-21 में लेटेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से इंडिया के अंदर 81.72 बिलियन डॉलर्स की एफडीआई है, जिसको सरकार एक बड़ा अचीवमेंट मांग रही है, खासकर कोरोना के पैंडेमिक के समय पे। लेकिन अगर बहुत ध्यान से हम इस एफडीआई को तोड़ें तो ये एक अचीवमेंट नहीं है। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं क्यों, क्योंकि 81.72 बिलियन डॉलर्स में से कुछ डील बहुत बड़ी है, जैसे कि फेसबुक ने 9.99% खरीदा आपका जियो में, कुछ गूगल ने खरीदा, बायजूस में एफडीआई आई है। तो कुछ तीन चार बड़ी एफडीआई डील्स को आप हटा दो और अगर आप कुछ फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स की बात करो Short term portfolio investment inflows की बात करूं तो ये जो short term portfolio investment inflows हैं उसके चलते भी जो 81.72 बिलियन डॉलर फिगर से बहुत ज्यादा नजर आ रहा है। एक्चुअली में जो रियल में एफडीआई होती है ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट, वो इंडिया के अंदर नहीं आई, क्योंकि ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट के अंदर एक नया कंस्ट्रक्शन होता है, नई नौकरियां क्रिएट होती हैं। ऐसा पैसा इंडिया के अंदर बहुत कम आया है। तो हम ये नहीं कह सकते कि 2020-21 में 81.72 बिलियन डॉलर अगर हमारे यहाँ एफडीआई आई है तो ये बहुत अच्छी बात है। अब सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि जब भी कोई फॉरेन इन्वेस्टर इंडिया के अंदर आता है तो उसकी क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए, उसके दिमाग में कॉन्फिडेंस होना चाहिए जिस देश में भी वो इन्वेस्ट करने जा रहा है, और वो कॉन्फिडेंस यहाँ पे कहीं ना कहीं कम हो रहा है कुछ इंटरनेशनल जो भी आर्बिट्रल अवार्ड्स आए हैं उनकी वजह से। पिछले साल इंडिया दो high profile bilateral investment treaty के डिस्प्यूट्स को हारा है, एक Vodafone का है और एक Cairn Energy का है। दोनों ही मैंने आपके रिस्पेक्टिव लिंक्स बता दिए हैं, अगर आपको इन केसेस के बारे में जानना है तो ये दो वीडियोस देख लीजिए। इन दोनों की वजह कब निकलती है? यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस की गवर्नमेंट के समय पर निकलती है। उन्होंने टैक्स लॉस को रेट्रोस्पेक्टिवली अमेंड किया। इनफैक्ट वोडा वाले केस में तो पहले हाई कोर्ट में हारी गवर्नमेंट, फिर सुप्रीम कोर्ट में हारी गवर्नमेंट, उसके बाद गवर्नमेंट ने टैक्सेशन लॉस को अमेंड किया। और आपको पता है कि हमारे टैक्सेशन लॉस रेट्रोस्पेक्टिव होते हैं, कभी भी क्रिमिनल लॉस रेट्रोस्पेक्टिव नहीं होते, बट टैक्सेशन लॉस रेट्रोस्पेक्टिव होते हैं। मतलब, मतलब अगर आपने 2015 में क्राइम किया और 2020 में उस क्राइम के लिए कोई नई सजा लाई गई तो वो नई सजा आपको 2020 में नहीं मिलेगी 2015 वाले क्राइम के लिए। लेकिन मान लीजिए 2015 में आपने कुछ कमाई की और उसका टैक्स नहीं भरा और 2020 में रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लॉ लाया गया, तो 2015 वाली कमाई के ऊपर भी 2020 वाला टैक्स आपको भरना पड़ेगा। तो हमारे टैक्सेशन लॉज रेट्रोस्पेक्टिवली भी इंप्लीमेंट किए जा सकते हैं। और उसके चलते Vodafone से साढ़े चौबीस हजार करोड़ रुपए की डिमांड कर ली हमारी सरकार ने। Vodafone पैसा देने वाला था नहीं, वो आईएसडीएस में चला गया। उसी प्रकार से जो केन वाला अवार्ड था, केन वाले अवार्ड में क्या हुआ कि जबरदस्ती Cairn Energy की जो भी एसेट्स थे इंडिया के अंदर उसके ऊपर कब्जा कर लिया भारत की सरकार ने। अब जब भारत की सरकार ने कब्जा कर लिया तो Cairn permanent court of arbitration the Hague में चला गया और वहां पे भारत की सरकार केस हार गई है। और सबसे खास बात यहां पे यह है कि इंडिया के ऊपर 1.2 बिलियन डॉलर्स की पेनाल्टी लगी। मतलब इंडिया ने ये जो Cairn Energy के एसेट्स को जब्त किया उसके ऊपर इंटरेस्ट लगा के अगर अमाउंट कैलकुलेट किया जाए तो 1.2 से 1.4 बिलियन डॉलर्स है। अब ये Cairn Energy इस अमाउंट को वसूलना चाहता है। अभी भारत सरकार से भारत में आके तो वसूल सकता नहीं है, तो केन ने क्या किया, कुछ दिन पहले, लगभग एक हफ्ते पहले ये न्यूज थी कि भाई Cairn Energy क्या गया, यूएस में गया और यूएस में इस आर्बिट्रल अवार्ड को वो इन्फोर्स करने की कोशिश कर रहा है। और क्या कह रहा है कि यूएस में जितने भी एयर इंडिया नाम की हमारी एयरलाइंस है उसके एसेट्स है ना, इसको सीज कर लो। आपको पता है एयर इंडिया एक गवर्नमेंट एयरलाइन है, तो चूंकि भारत सरकार को 1.2 बिलियन डॉलर देने हैं permanent court of arbitration Hague की रूलिंग के हिसाब से, और भारत सरकार से भारत में आके तो पैसा ले नहीं सकता Cairn Energy, तो वो यूएस में जाके इस आर्बिट्रल अवार्ड को इन्फोर्स करने की कोशिश कर रहा है और एयर इंडिया के सारे एसेट्स को बेच के अपना पैसा निकालने की कोशिश कर रहा है। केवल यूएस में नहीं, सिंगापुर में और, और जहां जहां पे भी पॉसिबल है Cairn Energy जाके इस प्रकार के आर्बिट्रल अवार्ड्स डाल रहा है और बोल रहा है कि देखो देखो हमको परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने हमको परमिशन दे दीजिए है, दे दी है, इस इंडियन गवर्नमेंट के एसेट्स को आप डाइल्यूट करो और हमको पैसा दे दो। अब वहां की सरकारें भी जल्दी ये काम करने वाली नहीं। आपको लगता है कि यूएस की सरकार बहुत जल्दी इस बात की परमिशन देगी कि एयर इंडिया के एसेट्स को डाइल्यूट कर दिया जाए? ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन इंडिया के लिए एक अच्छी न्यूज नहीं है ये। देखिए, Cairn Energy नाम की एक कंपनी इंडिया में आके धंधा कर रही थी, अभी वो इंडिया से वापस जाके बाहर इंडिया के ऊपर उल्टे सीधे इल्जाम डाल के पैसा वसूलने की कोशिश कर रही है। This is not good for India international standing. Vodafone वाला इशू भी it is not good for international standing. Vodafone में हमको उतना पैसों का नुकसान नहीं, बट केन वाले केस में पैसों का नुकसान हमको बहुत है। एक दशमलव दो बिलियन डॉलर भारत सरकार को देना है इस अवार्ड के हिसाब से, लगभग साढ़े दस हजार करोड़ से भी ज्यादा। फिर इन दो केसेस के साथ एक और केस निकल के आता है, ये देवस मल्टीमीडिया का। तो ये जो देवस मल्टीमीडिया करके एक बेंगलुरु बेस्ड स्टार्टअप था, इसने सैटेलाइट स्पेक्ट्रम को लीज से लिया था। किसके थ्रू? एंट्रिक्स के थ्रू। आपको पता होना चाहिए कि एंट्रिक्स कॉमर्शियल आर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का, लेकिन कुछ वजहों से हमारी सरकार ने इस डील को कैंसिल कर दिया। आप बोलोगे सरकार कैसे डील कैंसिल कर सकती है? क्योंकि भाई इसरो के अंदर काम करता है एंट्रिक्स, इसरो एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है, तो किसलो, किसको सैटेलाइट का स्पेक्ट्रम देना है किसको नहीं देना, ये डेफिनेटली सरकार के जोर के अंदर आता है। और सरकार ने इसको नेशनल सिक्योरिटी के बेसिस पे नल एंड वॉइड किया। बैक एंड में क्या हुआ, क्या बातचीत हुई, देखो किसी को पता नहीं है, बट सरकार ने नेशनल सिक्योरिटी के बेसिस पे इसको कैंसिल कर दिया। इसके बाद आप देखोगे तीन लीगल डिस्प्यूट शुरू होंगे भारत सरकार के अगेंस्ट में। कौन-कौन से लीगल डिस्प्यूट शुरू होंगे? तो एक लीगल डिस्प्यूट तो शुरू होगा एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन और देवस मल्टीमीडिया के बीच में इंटरनेशनल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स में, और दो डिस्प्यूट शुरू होंगे बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के अंदर। एक बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी किसकी? मॉरिशस इंडिया की बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी, और एक शुरू किया जाएगा डॉयचे टेलीकॉम द्वारा, जो कि एक जर्मन कंपनी है, under India Germany bilateral investment treaty, जो कि वो भी इस डील में इन्वॉल्व थी। तो कुल मिला के यहाँ पे तीन डिस्प्यूट शुरू हो गए ये देवस मल्टीमीडिया वाले कैंसिलेशन के चलते, और इंडिया तीन के तीन हार गया। और ये जो आईसीसी वाला डिस्प्यूट था, इंटरनेशनल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स वाला, इसने एंट्रिक्स को ऑर्डर किया कि तुम एक दशमलव दो बिलियन डॉलर दो देवस को। अब देवस मल्टीमीडिया मतलब देवस मल्टीमीडिया तो खुश और एंट्रिक्स फंस गया। एंट्रिक्स इसरो, इसरो दौड़ो दौड़ो सरकार के पास गए होंगे। अब तो प्रॉब्लम है भाई, इंडिया ने नेशनल सिक्योरिटी के बेसिस पे इस इशू को कैंसिल किया था, इस एलोकेशन को कैंसिल किया था। मतलब हम अगर अपनी नेशनल सिक्योरिटी के बेसिस पर अपने स्पेक्ट्रम को भी कैंसिल करेंगे तो भी एक इंटरनेशनल कोर्ट आके हमारे ऊपर एक दशमलव दो बिलियन डॉलर का जोर डाल देगा, ये तो काम गड़बड़ है। तो इंडिया ने इसका बदला कैसे निकाला? इंडियन एजेंसीज ने देवस को इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर दिया करप्शन और फ्रॉड के लिए। कहीं ना कहीं इंडिया वाले ठसक गए, दिमाग खराब हो गया, भाई खराब हो ही जाएगा, तो हम नेशनल सिक्योरिटी के बेसिस पे तुम्हारे एलोकेशन को कैंसिल कर रहे हो, तुम हमारे खिलाफ ही केस कर रहे हो, केस जीत भी रहे हो, हमसे एक दशमलव दो बिलियन डॉलर मांग रहे हो। तो करप्शन फ्रॉड के केसेस पे देवस के अगेंस्ट केस चलने लगे, ठीक है। और पिछले ही महीने नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल ने क्या बोला कि देवस को लिक्विडेट करो, ठीक है ना, क्योंकि ये कंपनी इंडिया में फ्रॉडुलेंट तरीके से अपना धंधा चला रही है। ओके, और ऑफिशियल लिक्विडेटर को एनसीएलटी ने क्या बोला कि जो देवस नाम की कंपनी है, देवस मल्टीमीडिया, फ्रॉडुलेंट बिजनेस कर रही है इंडिया में और प्रोसेस ऑफ लॉ को इसने वायलेट किया और गलत प्रकार से आईसीसी के अवार्ड को पास करवाया। तो एक तो इंडिया के अगेंस्ट 1.2 बिलियन डॉलर का अवार्ड इंडिया हार गया है, देवस मल्टीमीडिया जीत गया है। देवस मल्टीमीडिया पे इतना नाराज हो गई सरकार कि भाई उसका धंधा ही पानी इंडिया में बंद करने लगे और करना ही पड़ेगा। तुम इंडिया के अंदर ही काम कर रहे हो और इंडिया के ऊपर ही आप डिस्प्यूट ठोक रहे हो, वो भी स्पेक्ट्रम एलोकेशन जैसी चीज को लेके। तो अब सुनने में आ रहा है कि देवस एक नया बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी आर्बिट्रेशन शुरू करने वाला है इंडिया के अगेंस्ट। तो ये जो लीगल बैटल्स चल रहे हैं ना इंडिया के against, they are not actually in favour of India. खास बात यहाँ पे यह है कि ये इंडिया की इमेज को खराब करते हैं फॉरेन इन्वेस्टर्स की नजरों में। अब मैं आपको एक और बात बता दूं, भले ये इंडिया की इमेज को खराब कर रहे हैं बट इसको इतना आउट ऑफ द बॉक्स देखने की जरूरत नहीं है। जो भी अब देखिए, ये स्पेक्ट्रम एलोकेशन एक सेंसिटिव सेक्टर था और Cairn Energy वाले में और Vodafone वाले में रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन वाला लॉ था, इसीलिए ये कुछ केसेस थे जो कि कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स के अगेंस्ट चले गए। और इन्वेस्टर्स भी यहाँ कोई दूध के धुले नहीं थे। Vodafone और Cairn Energy ने कोई बहुत बढ़िया काम नहीं किया था, कैपिटल गेन्स टैक्स को वो भी अवॉइड कर रहे थे और हमने कैपिटल गेन्स टैक्स मांग लिया। ये अलग बात है कि वो लूप होल से अवॉइड कर रहे थे एक लीगल तरीके से, लेकिन देना तो था उनको कैपिटल टैक्स टैक्स, वो पैसा देना नहीं चाहते थे। भारत सरकार ने पैसा मांग लिया तो उनको बड़ी परेशानी हो गई, इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल में चले गए। तो कहीं ना कहीं फॉरेन इन्वेस्टर्स थोड़ा बहुत नर्वस जरूर होंगे। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में एक व्यू पॉइंट दिया गया है कि भाई देखिए, अगर भारत सरकार एक फॉरेन इन्वेस्टर से केस हार जाती है और उसके बाद भारत सरकार केस हारने के बाद कॉम्प्लियंस नहीं करता है, तो कहीं ना कहीं भारत सरकार का केस इंटरनेशनल या भारत सरकार की इमेज इंटरनेशनली खराब होती है। भारत सरकार का क्या स्टेटमेंट है कि भाई हमारे पास एक सोवरेन राइट है टैक्स लगाने का, अगर हमने टैक्स लगाया, टैक्स नोटिस मांगा तो टैक्स भरो। तो कंपनी क्या चली जाती है, किसी इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल में जाके चली जाती है और इंडिया के ऊपर ही उल्टा टैक्स लगा देती है। तो मतलब इसका मतलब तो इंडिया के पास कोई सोवरेन राइट ही नहीं है अपने टैक्स लगाने का, कोई भी बाहर का ट्राइब्यूनल आके हमारे खिलाफ अवार्ड को इन्फोर्स कर सकता है। तो ये जो जुडिशियल रीलिंग्स है ये इंडिया के फेवर में नहीं है, कहीं ना कहीं इंडिया को बैक एंड से इनको निपटा देना चाहिए। बट अवार्ड बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, एक दशमलव दो बिलियन डॉलर, एक दशमलव चार बिलियन डॉलर, ये बड़े अवार्ड्स हैं। तो बैक ऑफ द एंड जब हम अपने देश को एक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, हमें इस बात को इंश्योर करना चाहिए कि फॉरेन कॉर्पोरेट्स के दिमाग में कॉन्फिडेंस, और एक्चुअली में कॉन्फिडेंस है भी, क्योंकि अब और चीजें क्लियर हो जाएंगी। इन तीन चीजों में जो गलतियां हुई हैं मोस्ट प्रॉब्ली वो गलतियां इंडिया में दोबारा नहीं होंगी। इस बात का ध्यान सरकार भी रखेगी और इस बात का ध्यान वो कॉर्पोरेट्स भी रखेंगे जो कि इंडिया में आके धंधा करने की कोशिश कर रहे हैं। एक चीज तो यहाँ पे सीधी हो गई कि कैपिटल गेन्स टैक्स अगर तुम सोच रहे हो कि इंडिया में जरूरत से ज्यादा कमा लोगे वो बहुत मुश्किल है। रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स अमेंडमेंट्स के थ्रू वो छीने जा सकते हैं।
अभी की जो सरकार है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कॉर्पोरेट फ्रेंडली नजर आ रही, बहुत सारे कॉर्पोरेट फ्रेंडली डिसीजंस लिए गए हैं और जिस प्रकार से एफडीआई इंडिया के अंदर आ रही हैं, मोस्ट प्रॉब्ली इन पर्टिकुलर केसेस का इंडिया के इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट पे जो परमानेंट इंपैक्ट है वो बहुत कम होने वाला है। हाँ, इंडिया को अपनी इंटरनेशनल रेप्यूटेशन इस बेसिस पे बचानी है कि एयर इंडिया के अगेंस्ट जो 1.2 बिलियन डॉलर्स के अवार्ड इन्फोर्स करने के लिए यूएस में आर्बिट्रल केस फॉलो हुआ है, ये एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये एग्जीक्यूट हो जाता है तो फिर इंडिया के ऊपर प्रेशर आएगा कि यूएस के किसी एसेट के ऊपर जोर डालो और वो फिर काम गड़बड़ कर देगा। तो ये था पूरा एनालिसिस दोस्तों। आपको देवस मल्टीमीडिया वाला केस, Cairn Energy और Vodafone, इन तीन केसेस को याद रखिएगा और हमारे बिजनेस सिनेरियो से लेके इकोनॉमी से लेके या फिर इंटरनेशनल रिलेशन से लेके अगर आप किसी क्वेश्चन आता है तो वहां पे आप इस प्रकार के केसेस को कोट कर सकते हो कुछ एक्स्ट्रा नंबर्स के लिए। आई होप आपको ये आर्टिकल ठीक तरीके से समझ में आ गया हो। जो पॉइंट मैं आपको डिलीवर करना चाह रहा हूँ वो पॉइंट आपको मिल गया हो। वीडियो को लाइक और शेयर के बिना मत जाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ इस चैनल को शेयर करिए। इंस्टाग्राम पर फॉलो करके आप अपने सवाल भेज सकते हैं, जनरल किस्म के नहीं स्पेसिफिक किस्म के सवाल भेजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प भी कर सकते हैं। Telegram group ज्वाइन कर लीजिए मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन के लिए और PDF के लिए। Have a great day, good bye.